हिंदु जागरण मंच के करीब 40 से 50 कारे करताओं ने हिंदु जागरण मंच के परदेश महामंत्रे कमल गौत्म के अगवाई में शहीदी पार्क बिलासपूर से लेकर गुरुद्वारा चौक तक देश्व परदेश में बढ़ रहे इसलामिक जिहाद के विरूत थे एक रहल निकाली वो गुरुद्वारा चौक पर इसलामिक जिहाद का पुतलज लाया पत्रकारों से बातचीत करते हुए कमल गौत्म ने मांग की कि परदेश में चल रहे मदर्सों को बंद किया जाए उन्होंने कहा कि आसी कौर सी शीक्षा है जो इनके बच्चे हमारे बच्चों क इसास कुलों में नहीं पर सकते हैं उन्होंने देशुद्वा परदेश में चल रहे सभी मदर्सों को बंद करने की मांग की है तथा इसलामिक जिहाद के बढ़ रहे मामलों पर तुरन अंकुष लगाने की मांग की है उन्होंने कहा कि एक लिक वकद्वारा उन्हें भी फेश्बुक पेस पर धमकी दी गई है जिसका बिरोद करने के लिए यहां एकातरित हुए हैं। इससे पहले भी सिर्मा और बबद्दी में ऐसी रेले निकाली जा जुगे हैं तथा पविश्य में पूरे हिमाचल में ऐसे विरोद पर दर्शन किये जाएंगे। उन्होंने कहा कि ऐसे धमकी देने वाले उगों को वें पुलिस के पास नहीं ले जाएंगे तथा उससे अपने तोर पर निपटेंगे। में यह अंदोलन और तेज करेंगे। मेरा सरकार से निवेदन है कि हिमाचल प्रदेश में चलने वाले सभी मदरसों को पुरंत प्रभाव से बंद किया जाएं ताकि यह इसलामिक जिहाद की फैक्ट्रियां बंद हों और हिमाचल प्रदेश का शांती और चैन अमन जो है ब जास पूर जास पूर।